हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की इस video में हम जानने वाले हैं, अगर आपने म्यूचुअल फंड में पैसा लगा रखा है तो उस पैसे को अगर आपको ज़रूरत पड़ रही है या फिर आप उस पैसे को निकालना चाहते हैं पूरे पैसे के लिए, फिर आप कम पैसे के लिए भी यहाँ पर निकालना चाहते हैं म्यूचुअल फंड में से, तो आप यहाँ पर बहुत ही आराम से निकाल सकते हैं। और किस तरीके से निकालना है हम इस वीडियोस में सीखेंगे। इसी के साथ में सबसे अच्छा तरीका होता है, जिस प्लेटफॉर्म के जरिए अगर आपने पैसा लगाया है म्यूचुअल फंड में तो उसी प्लेटफॉर्म के जरिए आप यहां पर पैसा निकाल सकते हैं बहुत ही आराम से। अब किस तरीके से निकालना है वो हम इस video में देखने ही वाले हैं, तो चलिए video शुरू करते हैं video को बिना देरी करते हुए। इससे पहले अगर आप दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक जरूर कर दें। और आपको video अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड के साथ भी इस video को जरूर शेयर कर देना और अपने व्हाट्सएप पर जैसे कि टेलीग्राम ग्रुप में भी आप जरूर शेयर कर देना, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर योनो एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद में आपको अपना यहाँ पर एम पिन डालना है और एम पिन डालने के बाद आपको लॉगिन कर लेना है। उसके बाद में इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। जो भी आपकी वैल्यू होगी वो यानी कि जितने भी आपने यहाँ पर पैसे लगा रखे होंगे वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस आइकन पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं इस आइकन पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। आपकी जितनी भी स्कीम होंगी वो आपको यहाँ पर नीचे में देखने को मिल जाएंगी और कौन सी स्कीम में कितना पैसा लगा हुआ है और जौन सी भी स्कीम का पैसा निकालना चाहते हैं उस आइकन पर सिंपली क्लिक करेंगे। रिडीम पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। रिडीम का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ को निकालना, ठीक है। तो यहाँ पर पैसों की बात हो रही है तो आप यहाँ पर रिडीम now इस पर आप सिंपली क्लिक कर देंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर सिंपली बिना देरी करते हुए क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो जो आपकी स्कीम होगी वो आपको देखने को मिल जाएगी। फॉली नंबर देखने को मिल जाएगा, NAV यानी कि नेट एसेस वैल्यू। अब ये क्या होती है, जैसे कि आप मान सकते हैं आपने यहाँ पर सोना ले लिया है और उसकी जो कीमत है ऊपर नीचे होती रहती है, ठीक है। तो उसी को हम यहाँ पर इस तरीके से समझ सकते हैं एक उदाहरण के तौर पर, ठीक है। अब आपने यहाँ पर कितना सोना लिया है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर टोटल यूनिट, ठीक है, ये देखने को मिल रही है। कहने का मतलब आपकी टोटल यूनिट है वो यानी कि सोना समझ सकते हैं और सोने का भाव यानी कि नेट एसेस वैल्यू ये तय करती है, ठीक है। तो ऊपर नीचे होता रहता है ये नेट एसेस वैल्यू, ठीक है। तो जो आपका टोटल यूनिट है वो आप यहाँ पर ऊपर में देख सकते हैं। इसी के साथ में आप कम में कम यहाँ पर यानी कि मैक्सिमम विड्रॉ कर सकते हैं 500 रुपये, ठीक है। अब यहाँ पर आप कितने पैसे यहाँ पर निकालना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर ये आइकन देखने को मिलेगा, तो चलिए मैं इस आइकन पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं, या फिर आप अमाउंट के जरिए यानी कि निकाल सकते हैं जितने पैसे निकालना चाहें, या फिर आप यूनिट के जरिए भी निकाल सकते हैं। तो जो भी मेथड आपको अच्छा लगता है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर यूनिट के जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है मैं इस ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ, क्योंकि ये यूनिट मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है।
और यहाँ से हम ऑल यूनिट सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। आप जितनी निकालना चाहें निकाल सकते हैं। उसके बाद में जो भी आपका अकाउंट होगा वो आपको यहाँ पर नीचे में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो जैसे कि ये है, ठीक है, जिस इसी अकाउंट से आपने इसमें पैसे ऐड किए होंगे और इसी अकाउंट में आपके जो पैसे हैं वो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से इसे कट करता हूँ और प्रोसीड पे हम सिंपली क्लिक कर देते हैं। आपके सामने एक बार यहाँ पर फिर चेक करने के लिए इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। आप सारी इन्फॉर्मेशन को चेक करेंगे, टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट कर लेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही कंफर्म पर आप सिंपली क्लिक कर देते हैं तो आपको यहाँ पर एक OTP आएगा जो कि आपके मोबाइल नंबर पर जाएगा। वो OTP आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद आप ऐसी नेक्स्ट पर सिंपली ओके करेंगे तो आपके सामने ओके का ऑप्शन आ जाएगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं सक्सेसफुल, ठीक है। तो कहने का मतलब है जो पैसा है वो आपका एकदम यानी कि अभी तुरंत आपके bank account में नहीं जाएगा। और जब भी आप म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते हैं तो आप जानते ही हैं कि आपको जो पैसा है 3 से 4 दिन में म्यूचुअल फंड में लग पाता है, ठीक है। और इसी प्रकार जो इसका प्रोसेस है, अगर आज आप यहाँ पर अप्लाई करते हैं यानी कि म्यूचुअल फंड से पैसा निकालने के लिए, तो आपको 3 से 4 दिन का समय लग जाता है जो कि पैसा आपके bank account में आने में, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर पैसे को घर बैठे ही बैंक में बिना जाए लाइन लगाए हुए और आप म्यूचुअल फंड का पैसा अपने हिसाब से यहाँ पर निकाल सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।